How to fix Samsung M12 fingerprint sensor not working properly problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में फिंगरप्रिंट सेंसर Problem Solved कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों हार्डवेयरली कुछ भी डैमेज नहीं हुआ है आपके फिंगरप्रिंट सेंसर पे, तो आप दोस्तों उसको फिक्स कर सकते हैं अपने मोबाइल से। ठीक है, तो क्या-क्या सॉल्यूशन आपको करना है, क्या-क्या प्रोसेस आपको फॉलो करना है, सब कुछ आपको मैं इसी वीडियो पे बताऊंगा। तो आपको वो सारे सॉल्यूशन फॉलो करना है एंड आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे रीजंस ऐसे हैं जिसके वजह से आपको प्रॉब्लम आते हैं। ठीक है, तो वो रीजंस भी मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको सॉल्यूशन भी बताऊँगा जिसके मदद से आप अपने प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आपका fingerprint sensor by any chance काम नहीं कर जाते, तो ऐसा भी नहीं है कि फिंगरप्रिंट सेंसर बिल्कुल डैमेज हो चुका है, या फिर ऐसा नहीं है कि फिंगरप्रिंट सेंसर हार्डवेयरली प्रॉब्लम हुआ है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों कई बार कुछ छोटे-मोटे प्रॉब्लम होने की वजह से इस तरीके से मिसबिहेव करते हैं आपका सेंसर। तो सेंसर में दोस्तों आपको यहाँ पे साफ़ रखना है। ठीक है, वेट आपको बिल्कुल भी नहीं करना है आपके जो सेंसर है। और जब भी आप अनलॉक करते हैं अपने मोबाइल को तो हाथ से दोस्तों बिल्कुल जो है अपने वेटनेस को निकाल देना है। ठीक है, हाथ को अच्छे से साफ़ करके ही दोस्तों आपको जो है फिंगरप्रिंट सेंसर में प्लेस करना है, ताकि आपका फिंगरप्रिंट अच्छे से कैच कर सके। कई बार दोस्तों फिंगरप्रिंट दोस्तों यहाँ पे पकड़ नहीं पाते। ठीक है, मेरे साथ भी ऐसा बहुत बार हुआ। तो कि यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट पे, अ, आपके जो फिंगर है उसमें पसीना हो जाता है या फिर वेट होने की वजह से ये काम नहीं करते हैं। ठीक है, कई बार तो आपको ये इसमें सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। अगर दोस्तों मान लीजिए आपने साफ़ करके देखा फिर भी नहीं हो रहा है, तो आपको एक बार फिंगरप्रिंट दोबारा से री-एड करके देखना होगा। ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों आपको बायोमेट्रिक एंड सिक्योरिटी पर जाना है, फिंगरप्रिंट पर जाइए और अपना फिंगरप्रिंट, ठीक है, अपना जो पुराना फिंगरप्रिंट है उनको आप रिमूव करें। ठीक है, सारे फिंगरप्रिंट को रिमूव करके फिंगरप्रिंट को री एड कीजिए। तो री एड करने के बाद दोस्तों मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करते ही दोस्तों आपको फिंगरप्रिंट से अनलॉक नहीं करना है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों जब आप मोबाइल को रिबूट रिस्टार्ट करते तो कभी भी आपका फिंगरप्रिंट से आप अनलॉक नहीं कर सकते अपने मोबाइल को, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। ठीक है, आपको पैटर्न पासवर्ड दे के मोबाइल को अनलॉक करना है। उसके बाद एक बार लॉक कीजिए, लॉक करने के बाद फिंगरप्रिंट से अनलॉक कीजिए, तब काम करेगा। ठीक है, और आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड हो जाएगा।
और दोस्तों अगर आप ऐसा कर रहे हैं कि मोबाइल को अभी रिबूट किया, रिबूट करने के साथ ही साथ आप फिंगरप्रिंट से ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं आपके मोबाइल, तो वो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो सारे डिवाइसेस में ऐसा ही होते हैं। तो दोस्तों आप सबसे पहले ये चीज़ करके देखिए, अगर Problem Solved हो जाता है ठीक है, अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम आ रहा है तो स्क्रॉल डाउन करें, जनरल मैनेजमेंट पे जाएँ, ठीक है, रीसेट पर क्लिक करें और रीसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करके रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है, मोबाइल पासवर्ड भर देना है और कंप्लीट सेटिंग को रीसेट करना है। उसके बाद दोबारा से जाइए, री एड कीजिए अपने फिंगरप्रिंट्स को, ठीक है। फिंगरप्रिंट्स आपका जो यहाँ पे है उसको रिमूव करके या फिर ऑलरेडी रिमूव हो चुका है तो उसको आप री एड कीजिए। री एड करने के बाद चेक करके देखिए, सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम। तो बाई एनी चांस अगर आपको दोबारा से प्रॉब्लम आते तो सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना। सॉफ्टवेयर जैसे ही आपका यहाँ पे अपडेट होगा, हंड्रेड परसेंट आपका जो प्रॉब्लम्स है, ठीक है, फिंगरप्रिंट सेंसर के रिलेटेड, तो वो सब दोस्तों एक ही बार में फिक्स हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों कई बार सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होने की वजह से प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर अपडेट करना है और उसके बाद चेक करके देख सकते हैं, आपका इशू फिक्स हो जाएगा। बाई एनी चांस अगर आपको प्रॉब्लम आते हैं ये सब सॉल्यूशन करने के बाद भी, तो आप जनरल मैनेजमेंट पे जाएँ, रीसेट पर क्लिक करें, फैक्ट्री रीसेट पर क्लिक करके आपको मोबाइल फैक्ट्री रीसेट कर देना है, मोबाइल पासवर्ड भरना है, फैक्ट्री रीसेट करना है और उसके बाद जाके सॉल्व हो जाएगा आपका प्रॉब्लम, ठीक है। फिर भी ना हो तो आप किसी भी टेक्नीशियन का मदद ले लीजिए, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हुआ होगा आपके सेंसर के साथ में, ठीक है, कुछ वायरिंग प्रॉब्लम या फिर कुछ शॉर्ट सर्किट वगैरह का इशू हो सकते हैं, तो आप उसको जाके किसी भी टेक्नीशियन के पास सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.